Hi friends, welcome to Rambhaskitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ अनरसा, जो कि हरतालिका तीज का स्पेशल रेसिपी है ये। जब बिहार और झारखंड में हरितालिका तीज में ये बनाया जाता है स्पेशली। तीज तो कई जगह मनाया जाता है, कई जगह तीजा के नाम से जाना जाता है, कई महाराष्ट्र में भी तीज मनाया जाता है और साउथ में ये गौरी माता का पूजा होता है। लेकिन जब बिहार और झारखंड में तीज जो होता है उसमें स्पेशली ये रेसिपी ये रहता है, यानी मिठाई रहता है ये अनरसा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए पहले लेंगे चावल 1 कप। उसको मैंने 12 से 15 घंटा के लिए पानी से धो करके इसको फूलने के लिए डाल दी थी मैं रात में ही। आप 4-5 घंटे के लिए सो कर सकते हैं। और उसके बाद मैंने धो कर उसको पानी निकाल करके छन्नी पे छान दी थी और उसके बाद आधा घंटे के लिए कपड़े पे इसको फैला करके पंखे में सूखने के लिए दे दी थी। तो इस तरह से ये चावल हो गया और उसको मैं अब ग्राइंड कर लूँगी। अब इसको ग्राइंडर जार में डाल करके ग्राइंड ग्राइंड कर लेंगे। मैंने हाफ को ग्राइंडर जार में डाला है और उसको ग्राइंड किया है, फिर उसके बाद हाफ चावल डाल करके फिर ग्राइंड किया है। देखिए इस इस तरह से ग्राइंड हो चुका है ये आटा। गैस पे मैंने पैन रख दिया है। अब इसमें चीनी डाल देंगे। मैंने 1 कप चावल लिया था तो एक हाफ कप चीनी ले लेंगे। इससे 1 कप पानी ले लेंगे, यानी 1 कप चावल है तो 1 कप पानी ले लेंगे, यानी हाफ कप डाल दिया, फिर से हाफ कप डाल देंगे। अब इसको मेल्ट होने तक पकाएंगे। इस तरह से एक बार चला लेंगे। इसमें कोई तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस मेल्ट हो जाना है। अब चीनी जब मेल्ट हो जाएगा तो उसमें इसमें थोड़ी सी मैं इलायची डा, पाउडर डाल रही हूँ, ऑप्शनल है, कोई ज़रूरी नहीं फ्रेंड्स, आप डालना चाहते हैं तो डालिए। देखिए बॉयल आ चुका है। अब इसमें आटा डाल देंगे। इसमें पहले हाफ डाल देंगे आटा, इस तरह से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद हाफ डाल देंगे। अब इसको मिक्स कर लेंगे, यानी मिक्स करते हुए पकाते जाएंगे इसको। जैसे जिस तरह से हलवा बनाते हैं उस तरह से हलवा कर लेंगे, बना लेंगे।
देखिए हलवा जैसा हो गया। अब इसमें घी डाल देंगे। ये ऑप्शनल है घी डालना, आप तेल भी डाल सकते हैं। इस तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते हुए इसको पकाते जाएंगे। देखिए ये अभी हो चुका है। अब इसको कवर कर देंगे और कवर करके इसको ठंडा होने देंगे। देखिए कवर कर देंगे। अब इसके बाद ठंडा होने देंगे इसको। जब ठंडा हो जाएगा तब इसका अनरसा बनाएंगे। देखिए ये ठंडा हो चुका है। देखिए कितना अच्छा डो है। अब देखिए इस तरह से मैं मावा ली हूँ उसके अंदर भरने के लिए। ये तिल है और उसमें डालने के लिए चीनी मैं ले ली हूँ मावा में डालने के लिए। आप नारियल का पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं नारियल पाउडर नहीं डाल रही हूँ। अब इसमें चीनी डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। हाथ से ही मैं मिक्स कर लेती हूँ, अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। देखिए मिक्स हो गया है। अब अनरसा बनाएंगे। मैं डो को ये मिक्स कर ली थी फिर से। इस तरह से लोइया बनाएंगे और इसमें छोटे-छोटे गोली डालते जाएंगे मावा का। अब इसको चारों तरफ से बंद कर देंगे। इस तरह से मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे और इसमें तिल लगा लेंगे एक साइड में। देखिए एक तैयार हो चुका है। देखिए मैं दूसरा भी भर के बता रही हूँ। इस तरह से मावा इसके अंदर भर लेंगे और चारों तरफ से उसको बंद कर लेंगे और रोल कर देंगे और तिल लगा करके इसको रख देंगे। एक और मैं बता रही हूँ। देखिए इस तरह से मावा इसमें भर देंगे। और मावा ज़्यादा अपने मतलब नहीं ज़्यादा भरना चाहिए, क्योंकि उससे क्या होता है कि आपका वो अनरसा फट जाएगा। अब अनरसा को frying करेंगे। मैंने गैस पे पहले से ही तेल गरम होने के लिए रख दिया था। अभी तेल गरम हो चुका है। अब इसमें अनरसा डाल देंगे। लो फ्लेम पे अनरसा को frying करेंगे। अब इस तरह से स्पैचुला से इसके ऊपर तेल डालते जाएंगे ताकि ऊपर का भी लेयर frying हो जाए, क्योंकि इसको पलटेंगे नहीं तो इस तरह से तेल देंगे तो ऊपर का लेयर frying हो जाएगा। देखिए ये अनरसा frying हो चुका है। आप देख सकते हो कितना अच्छा अनरसा गोल गोल हो चुका है। देखिए अभी इस अनरसे को निकाल देंगे। देखिए हुआ है ना अच्छा।
अब सेकंड टाइम भी अनरसा को डालेंगे। इस सब इस टाइम मैंने फ्लेम को थोड़ा सा हाई कर दिया है। जैसे ही अनरसा डाला उसके बाद फ्लेम को मैंने लो कर दिया। उससे भी क्या होता है कि ऊपर का लेयर पिंक हो जाता है जल्दी, गुलाबी, और अंदर से भी पक जाता है, क्योंकि उसका मैं फ्लेम मैंने कम कर दिया है। देखिए ये कितना अच्छा फूल रहा है, फूल चुका है ये बिल्कुल। देखिए इस तरह से इसको फ्राई करते जाएंगे। देखिए ये कितना अच्छा, ये देखिए सारे फूल फूल के फट चुके हैं ऊपर से। अब इसको निकाल लेंगे, ये फ्राई हो चुका है। सारे अनरसे निकाल लेंगे। देखिए सारे अनरसे मैंने बना करके तैयार कर लिया है। और एक अनरसा मैं तोड़ करके दिखाती हूँ। देखिए देखिए ऊपर से क्रिस्पी और नीचे से सॉफ्ट है एकदम बिल्कुल। इस तरह से आप अनारसे बनाइए। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बगल में बेल बटन होगा उसको दबाना नहीं भूलिए और अपने फ्रेंड और फैमिली को शेयर करना नहीं भूलिए।